नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चारू चौधरी। हमारे चैनल Suvidyaa में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आजकल जो भी न्यूज़ चला लो, हर जगह हमको सुनाई दे रहा है कोरोना वायरस के बारे में। क्या है कोरोना वायरस और क्या है इसके लक्षण, इसके बारे में जानने के लिए ये जो वीडियो है आप इसे एंड तक देखिएगा। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से हमारा चैनल Suvidyaa सब्सक्राइब कर लें और साथ ही में हमारा नया चैनल चारू चौधरी जो स्टार्ट हुआ है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगी, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आइए जानते हैं क्या है कोरोना वायरस और क्या है इसके लक्षण। कोरोना वायरस का संबंध वायरस के ऐसे परिवार से है जिसके संक्रमण से जुकाम से लेकर सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्याएं हो सकती हैं। इस वायरस को पहले कभी नहीं देखा गया। यह वायरस का संक्रमण दिसंबर में चीन के वुहान में शुरू हुआ था। डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक बुखार, खांसी, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। अब तक इस वायरस को फैलने से रोकने वाला कोई टीका नहीं बना है। तो दोस्तों अभी तक कोई टीका नहीं बना है इसका, इसलिए हमको बचाव जो है वो करना बहुत ज़रूरी है। क्या है इस बीमारी के लक्षण? इसके संक्रमण के फलस्वरूप बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और गले में खराश जैसी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है, इसलिए इसे लेकर बहुत सावधानी बरती जा रही है। यह वायरस दिसंबर में सबसे पहले चीन में पकड़ा आया था। इसके दूसरे देशों में पहुंच जाने की आशंका जताई जा रही है। अभी दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि बचाव बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी तक इसका जो उपाय है, किस तरीके से इसे रोका जा सकता है, वो नहीं हमें पता चला है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से बचने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके मुताबिक हाथों को साबुन से धोना चाहिए, अल्कोहल आधारित हैंड रब का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। खांसते और छींकते समय नाक और मुंह रुमाल या टिश्यू पेपर से ढक कर रखें। जिन व्यक्तियों में कोल्ड और फ्लू के लक्षण हों उनसे दूरी बनाए रखें। अंडे और मांस के सेवन से बचें। जंगली जानवरों के संपर्क में आने से बचें। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने प्रभावित इलाके लोगों को पहले से निर्धारित सामान्य एहतियाती उपाय बरतने की सलाह दी है ताकि संक्रमण के खतरे को कम किया जा सके। इन उपायों में हाथ साफ रखना, मास्क पहनना और खान पीन की सलाह शामिल है। सांसों की किसी तकलीफ से संक्रमित मरीजों के करीब जाने से लोगों को बचने की सलाह दी गई है। नियमित रूप से हाथ साफ करते रहें, खासकर किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने के बाद फौरन बाद पालतू या जंगली जानवरों से दूर रहने की भी सलाह दी गई है। कच्चा या अधपका मांस खाने से भी मना किया गया है।
कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों को छींक आने की सूरत में सामने खड़े लोगों के बचाने की सलाह दी गई है, जैसे नाक पर कपड़ा या टिश्यू रखना, सामने खड़े व्यक्ति से फासला बनाकर रखना, नियमित रूप से साफ सफाई जैसे एहतियात बरतने की उम्मीद की जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन को ऐसे साक्ष्य मिले हैं जिसमें करीब के लोगों के संक्रमित होने के मामलों की पुष्टि हुई है। इसकी वजह यह भी है कि परिवार में एक व्यक्ति के संक्रमित होने की सूरत में दूसरा उसकी देखभाल करने लगता है। हालाँकि अभी तक इसके बाहर होने वाले संक्रमण को लेकर कोई स्पष्ट प्रमाण नहीं मिले हैं। अभी दोस्तों, ज़्यादातर जो मामले हमें मिले हैं वो हैं चीन में। चीन में कोरोना वायरस से सैकड़ों लोग संक्रमित हैं। देश के लगभग बीच में पड़ने वाला हुबेई प्रांत कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा प्रभावित क्षेत्रों में से है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आने वाले समय में कोरोना वायरस से संक्रमित मामलों के बढ़ने की चेतावनी दे रखी है। चीनी अधिकारियों ने भी कोरोना वायरस के संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए कई तरह के कदम उठाए हैं। हुबेई प्रांत के कई शहरों में यात्रा प्रतिबंध लागू कर दिए गए हैं और आम लोगों से सार्वजनिक जगहों पर मास्क पहनकर रहने के लिए कहा गया है। चीन की सरकार ने शंघाई की फॉरबिडन सिटी और ग्रेट वॉल ऑफ चीन के कुछ हिस्सों, यहाँ तक कि बौद्ध मंदिरों को भी बंद कर दिया है। ये चीन में नए साल के जश्न का समय है। हफ्ते भर की छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं। लाखों लोग घर जाने के लिए यात्राएँ करते हैं और ऐसे समय में प्रतिबंधों की लिस्ट लंबी होती जा रही है। फिलहाल विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस को अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल का दर्जा नहीं दिया है। इसकी वजह यह है कि चीन के बाहर कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले कम सामने आए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस एडहानोम गेब्रेयेसुस ने कहा, कोई गलती न करे, ये मुश्किल समय है, चीन में आपातकाल जैसी स्थिति है। वुहान यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के एक भारतीय छात्र चोंगथान पेपे बिफहोवजीत ने बीबीसी से कहा, मेरी यूनिवर्सिटी में हर एक छात्र के शरीर के तापमान की जाँच हर दिन की जा रही है, सबको मास्क दिया गया है। यूनिवर्सिटी का अपना अस्पताल और एम्बुलेंस सेवा है। सोशल मीडिया पर वुहान के वीडियो शेयर किए जा रहे हैं, जिनमें स्थानीय अस्पतालों के बाहर लंबी कतारें देखी जा सकती हैं। मेडिकल सेवाओं की बढ़ती ज़रूरत को पूरा करने के लिए प्रशासन शहर में हज़ार बिस्तरों वाला एक नया अस्पताल बना रहा है। हुबेई के सरकारी अखबार आंगजियांग डेली ने कहा कि ये अस्पताल तीन फरवरी तक बनकर तैयार हो जाएगा। अस्पताल के निर्माण कार्य के लिए 35 खुदाई की मशीनें और 10 बुलडोजर लगाए गए हैं।
कोरोना वायरस के मामले। चीन के बाहर कोरोना वायरस के मामलों की अभी तक थाईलैंड, वियतनाम, ताइवान, दक्षिण Korea, Singapore, Nepal, Japan, America, Australia और फ्रांस में पुष्टि हुई है। दूसरे देश में संदिग्ध मामलों की जाँच कर रहे हैं। इनमें ब्रिटेन और कनाडा जैसे देश हैं। कई देशों ने तो चीन से आने वाले मुसाफिरों की जाँच के लिए एयरपोर्ट पर ऐसी एहतियाती कदम उठाए हैं। दुबई और अबू धाबी जैसे प्रमुख एयरपोर्ट्स पर ऐसा किया जा रहा है। ताइवान ने तो वुहान से आने वाले लोगों पर पाबंदी लगा दी और अमेरिका ने चीन में मौजूद अपने नागरिकों को अतिरिक्त सावधानी बरतने की सलाह दी है। तो दोस्तों, कई सारे मामले हमने देखने को मिले हैं। ये वीडियो आप लोगों के लिए इसलिए बनाई गई है क्योंकि भारत में भी मुंबई, पुणे जैसी कई जगह पे संदिग्ध जो मामले हैं, जो कि ऐसा लग रहा है कि ये जो कोरोना वायरस है वो यहाँ पे भी फैल सकता है, ऐसे मामले सामने आए हैं। तो आपको ये जानकारी इसलिए दी गई है कि आप सभी अपनी सुरक्षा कर सकें। अपनी सुरक्षा करेंगे तो आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप उस पर अपना फोकस कर पाएंगे। तो सबसे पहले हेल्थ पे ध्यान दीजिए और उसके बाद जो अपना गोल है उस पर फोकस कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।